पॉलर जुड़ गए हैं उसे बात कर लेती हैं हर्याणा से हैं दीन देयाल जी स्वागत है आपका हलो सर टीवी का वॉल्यूम कम कर दीजे सवाल करिए अपना आपकी उम्र कितनी हैं उम्र साशा होगी दो साम के लगाता अपना पर इकार होगी इंपड़िगी जी अधिकी जब ये मर्स होता है तो हम इलाज करते हैं बहुत अच्छा इलाज है वो जो इलोपैटी की इलाज बहुत अच्छा टाइफाइट का और वो साथ दिन पंद्रा दिन लगदार करने से टाइफाइट का जाना मुम्किन होता है बहुत अच्छी दवाए है अलोपैट में और यह होता क्या है टाइफाइट हमारे आतों में गंदगी हो जाती है जिसकी वज़े से बुखार होता है और पूरा पेट मतासिर हो जाता है वो इंफेक्शन हमारे पूरी बाडी में आ जाता है जिसका एक तो हमें इलाज करने के बाद पूरा फिर एक टेस्ट कराना चाहिए कि हमारे जिसम में टाइफाइट तो नहीं है और एक आसान नस्खा है वो आप उसके साथ में लेज सकते हैं दोगिए एक पौधा होता है वो जंगली पौधा है जिसे हम चिर्चिटा कहते हैं एक जंगली पौदा जिसे कोई उप जाता नहीं है बलके खुद ही उप पचता है खेतों के किनारे पे सडकों पे यहां से मैं जाता हूँ कहीं पर गाड़ी से तो बहुत खड़े मिलते हैं सडकों के किनारे गामों में बहुत होते पालक की तरह इसका पत्ता होता है तो इस पौधे की जड़का छिलका है जड़का छिलका ले ले उसे दो दाके एक तीन चार इंच का जड़का छिलका रोजाना उबाल के पिया करें और डॉक्टर्स का इलाज भी ले तो आपको ठीक होना मुमकिन है ग्ले कॉलर स्वागत है आपका जी रा दे रादे अदा वेल Quand जी बताएये आपकी बेटी तो बैठी है आपको इसको इसको बहुत पसंद करते शर्टको WhatsApp म बहुत प्यार करती मेरा बेटा जो था वो बरेली से जैतून का छिर्का लाया थीक जैतून चिर्का लाया था जी जी आए टीवी मत सुनीया आप सीधा फॉन से बात बीजिये नहीं मैं टीवी नहीं सुन नहीं हाँ बरेली से जैतून का छिर्का लेकर आया थे आपके बेटे पिर आपो बोच चिर्का उसमें दो तीन चार वो पड़े हैं चोटे चोटे पीस और बने पीके दे आख कियो मैंने आपके यहां से जैतून का चिर्का और सब सारी चीज मैंने मगाई थी गोग्ड मौधिंगा जब हाँ तो बहुत नकली है साथ हाँ देखिए मैं तो कही रहा हूं के और कोई सवाल हो तो कर लिजे नकली सब लोग नकली बनाने लगे और वो पीज भी डाल देते हैं जैतून के हाँ सवाल मेरा यह है कि मेरे मतलब जब जड़ों का सिर्का में पीची हूं हर तरह मुझ में वो सब चीज मिला के पीची हूं अब मैं जैसे ही सुबर एक समस्त पीची हूं तो मेरे एक गम लैट भी ना आती है जी है ठीक है ठीक है ठीक है अच्छा देखिए मैं सब को आजके और कोई काम भी निकाना है यही बतारहा हूं कि नकली सिर्के भी बना लिये मैं जो भी चीज बताताूं पहले तो असली मिलती है फिर सारे विज़िवन जो clicking बना लेती हैं, जयतुन का सिरुक़ाई भी नकली बना लिया लोगों ने, इसका रंगी जो है वो, Kill अ काफी कलर होई, चाय जैसा काफी जैसा कलर होता है, और, मैंने तो सब को खरीदा, जो भी जहां, इस, इसने बनाया, उसको बनाया, और चेक किया, मेरे पाद पूरा इंतजाम है, तो सब नकली बना रहे हैं, कैमिकल के बना रहे हैं, तो वो फायदा नहीं देगा, और ये असली सिर्का आप ले लिजे और इस्तमाल करिए, अगर लेटीन कम होती है, तो धनिये का पाउडर एक चमच आप खालिया करिए, उसके जी नमस्कार, और हकीम साथ को भी पर चुके पना, अदाब जैहिन, वेलकम, बताईए भाई क्या सवाल है, जी शार मैं तो चे महिने से लगा रहा हूं, अभी लगा है, चे महिने से लगा पे लगा तो नहीं लगा, तो अभी एक आप सब पहले दवा मंगाया हूं मैं, तो अभी पास हो, अभी घर में हर्दम तब्यात खराब ही रहता है, हमसे समझने नहीं रहता, दवा खराब से खराते भी हैं, अभी जै खराब है, अभी क्या हाल है? अब ही तीन आदमी के लिए अपने भरिया के लिए बंगाया हूँ दौत है। आज से तो दावा शुरू कियां तो अज तो आज से चुरू किया हूँ. और अपनी भावी के लिए जिनकी उमर बप्तीस साल है उनके लिए भूब किया हूँ. वह ज्यादा ततलित में अज browsing है. दजस साल से उनको कमर में जड़ राता है पूरा. अच्छा वोनों दवा यूज़ करने शुरू की? हाँ उन्होंने भी आज देखे ही, कल तो दे हमारे सब दवा पहुंचा है और आज दे शुरू की है ठीक है, ठीक है तो और एक पापा के लिए जिनको शाट साल उमर है इनको जैतुन का सिर्का मंगाया हूँ तो वो दो दो चम्मत उनको सुबह साम का आज दे रहा हूँ तो आज पूछना चाहता हूँ पर कि एक बार वो तो बताए हैं कि कैसे लेना है लेकिन आप भी बताज़े से कि उनके साथ और किसे लेना है ठीक है ठीक है से जाए तकलीफ में भावी हैं और देवर इतना ख्याल कर रहे हैं तो भगवान उनको जरूर अच्छा करेंगे ऐसा मैं भगवान से निवेदन करता हूँ तो आदा आदा गिराम दें और भावी से कहें के जमीन में बैटके जो हम काम करते हैं ये ज़ाड़ू पहुचेगा बिलकुल न कराएं और खड़े होकर किचन में काम करना चाहें तो करते रहें और बहुत अच्छा बहुत इहसान उन पर हुगा अगर ऐसा वेस्टन टॉयलेट का उप्योग वो करें नहीं है तो लगवा दीजे दवा से भी ज़्यादा जलूरी है क्योंकि भावी को बहुत तकलीफ है और पांच साथ दिन में फाइदा शुरू होना चाहिए एक महिने में बहुत अच्छा फाइदा जैसे जो शिद्दत होती न मार्द की जीने नहीं देती मर्ज की शिद्दत रोक की शिद्दत वो खतम होती सबसे पहले वो खतम होई तो मरीज को इत्मिनान आ जाता है कि हाँ अब मुझे फाइदा हो रहा है जुरूद पढ़ने पर कोई भी दवा दे सकते है इसे छोड़े नहीं अपने डैडी को दो दो चमच या तीन तीन चमच जैतून का सिरका दे सकते हैं खाने के बाद पानी में मिला कर या सबजी सालन में मिला कर उनके बहुत अच्छी फाइदा शुरू होगा आज से शुरू किया है और पी केर उनके लिए मंगाया अपने पाइस वालों के लिए आज से शुरू किया है और दो चार दिन सबर करें, आपको फाइदे नजर आने लगें, तो हमें दुबारा कॉल करिए, हमसे बात ना हो तो हमारे हेलप लाइन नमबर पर डॉक्टर बैठते हैं, उनसे अपने पूरी विस्तार से बात करके आप इत्मिरान हासिल कर सकते हैं, प्यारा से हैं, नीलम ज अब की उम्र कितनी है और ये तकलीफ कब से है, ये तकलीफ तो पंदरा साल से हो गई है, दुबाई खाते खाते, आपकी उम्र कितनी है, उमर 61 साल, अच्छा देखिए, पंदरा साल से आप तकलीफ उठा रहे हैं, मैं आप से 3-4 महीने मांगता हूँ, अईरवेदिक युन घानी के लिए, गरें लिए उसके हैं, एक तो आता है गौन सिया और बेकी नकली बहुत आ गया है, रोस कौल्स आती है, अभी कौल्स आई थी के नकली मिल गया है, और फाइदा ने हुआ, असली गौन सिया लें, खाली 100 ग्राम भी अगर मिल गया, तो ये 15-16 रूपे रोस क हादा गराम नाशते के बाद कहाएं आधा गराम रात कुछ कुंद को खाएं आप पानी से ही खाएं आप वरलों को न mencion पीना क्यूक्य ब्रड पेशर भी ये और दूद वागैर ब्रेट पेशर वालों को नहीं पीना है नसों में खिचाओ के लिए कमर में दर्द की जहां भी दर्द है उसके लिए और अगर आप एक पेस्ट बना लें और अद्रक लेसन का एक चटनी टाइप का बना लें और इसमें ज्यादा हो अद्रक और लेसन और बाकी चीजे नमक में इस तो सब डालते ही हैं अपरी माटर भी डालें सब कुछ डालें लेकिन अद्रक लहसन बहुत सा रहा हो और तो को हम गाउंवाले क्या करते हैं कि जब चटनी को ऐसे लगाते हैं रोटी पे और उसी से खाना खा लेते हैं यह सालन भी होता तब भी लगा लेते हैं मेरे घर में भी यूज होती है अद्रक रहसन का जब ज्यादा चटनी इस्तमाल करेंगा खूब इस्तमाल करिए तो यह कॉलिस्टॉल को डाउन करता है आपके और खून पतला करता है इसे आप लगाता ले तो आपको फाइदा होना मुम्किन है इसी के साथ कुछ कॉलर्स और जुड़ गए हैं उनसे बात कर लेते हैं यूपी से हैं कि तिवारी जी स्वागत है आपका जी नमस्कार जी नमस्कार अधा अधा जैहिन भाई तिवारी जी पताइए क्या सेवा की जाए तर गुप्त रोग में इंटर्नल प्रॉब्लम्स में आपकी कंपनी में तमाम दवाएं बनाई है आप बताते हैं जैसे रुकावट हुआ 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 हुसन सुलिमानी या तमाम प्रकार कियों तीजी इसके अलावा आप चिलवोजे का गोन भी सरबताते हैं तो सबसलाव सवाल हमारे यह है कि इनने सबसे अच्छा मिसका कौम सा है ठीक ठीक जो देखिए बहतरी जो दवाएं हैं इसमें भी ऐलोपेट बहुत अच्छा काम करता है जो इंग्लिश दवाएं आप लेते लेकिन उसके नुकसानाद बहुत होते और वो अपनी जरुवत में कभी कभी तो आप ले सकते हमेशा नहीं ले सकते और गौन चिलगोजा जो है वो काफी तेज होता है चिलगोजा जो है वो सबसे महंगा ड्राइफरूट है और उसका गौन उससे भी महंगा है दुनिया का सबसे महंगा ड्राइफरूट तो इसका आदा गिराम ही एक बार या जाज़ जाज़े दो बार वो भी छे घंटे के फर्क से ले सकते है उसमें कैफियत है अगर आपको वीरिये पतला है तो एक या दो चम्मच इस अब गोल की भूसी के साथ ले दूद्व मिलाके उससे ये ले आदा गिराम और बहुत ही परिशानी हो तो एक गिराम भी ले सकते है लेकिन ये काफी तेज होता है मैं आपको बताता हूँ और जिन लोगों को स्वपन दोश हो जाता है बहुत लोग ऐसे हैं करोडों जो रोज़ आना उनको स्वपन दोश होता है तो एक इंसान को अगर वो शादी शुदा नहीं है तो दो-तीन बार हम इसे एहतलाब कहते हैं सावपनदोश हो सकता है इससे ज्यदा होता है तो फिर हम अंदर से कमजोर होने लगते हुआ है और पिर इलाज करते हैं बहुत ज्यदा किसी सूरत फाइदा नहीं होता तो इसके लिए ले सकते हैं और मैं बहुत जादा इस बारे में बात नहीं करना चाहूँ हूँ क्योंकि मैं इस बारे में बात बहुत कम करता हूँ मैंने कभी भी कोशिश नहीं कि इस बारे में बात करो और जितने भी लोग है इस तालुक से उनसे मैं कहता हूँ के मेल और फीमेल दोनों के लिए है जिन को वाइट डिसचारज हो और एकजीमा के लिए भी बहुत अच्छी दवा है एकजीमा दाने बारिक-बारिक हाथों पे या पैरों पे हो जाता एकजीमा जो किसी सूरत नही जाता उसमें इसकी आदी खुराक, आदा गिलाग के खुराक काफी अच्छा काम करती है, मेरा जाती तजरूरी है, लेकिन असली मिलना जरूरी है, तफसील से बात करें हमारे हेल्पाइन नमबर पर और ये सबसे वहतर दवा हम कह सकते हैं, अरेली से हैं भगवान दाज जी, आधाबाद भाई, जी करती है, कर दी मेरा पोता है 15 साल का, जी, मैं इस बारे में बाra चाहरा हूं, मैं मेरा पोता है 15 साल का, जी, मैं तीवी मत सुनिये, सर, तीवी मत सुनिये तो देर में जवाब देंगे तो क्या है उसके बाल जो है बहुत घरते हैं, बेंडरस बहुत रहती है, तो उसके बारे में बाल हलके भी बहुत हो गए, तो उसके लिए उसके क्या उप्चार जो है, थोड़ा ठीक है चुछ लिए गारे में बाले में बाल जो है, तो उसके भी बाल जो है, तो उसके बाले में भी लेखने का बालने हैं, उसका इलाज अलग से करना होगा, तभी यह अच्छा हो पाएगा और अगर इसको ये रोग नहीं है तो फिर इजिली आप देखिए सफेद गॉन मौरिंगा अच्छा गॉन मौरिंगा में भी लोग वे इमानी करने लगे हैं लाल टाइप का देते हैं पीले टाइप का देते हैं सफेद वाला लेना जो ओफ वाइट कलर का होता है यह बर्फी जैसी होती है न मिठाईयों में ऐसा तो ये ले ले और एक गिराम रोजाना पानी में मिलाकर और दूद में मिलाकर या सबसे अच्छा नारियल पानी मिलाकर अगर आप हैसियत दार हैं तो उन्हें दे सकते हैं तीनों से काम करता लेकिन नारियल पानी के साथ ज्यादा अच झाल झाल